आपको एक टॉपिक करवा रही हूँ जिस टॉपिक का नेन है शो एंड टेल मैं आपको पहले भी करवा चुपी हूँ करवा चुपी हूँ शो इंस कि आपके सामने ये पोहाँ सारी चीज़ है जो शो हो रही है आपको दिख रही है और आपको एक ही करके मुझे वो चीज बतानी है मुझे टेल करनी है ओके बिटा, तो show and tell और क्या है बिटा, जुतने आपको मैं पहले things दिखा चुकी हुँ न उसका हम लोग quick revision लेते हुए मैंने एड्स में two things और new add की है, तो वो भी मैं आपको बताने बाले हूँ ओके बच्चा, shall we start? ओके, let's start okay, first of all देखो, सबसे महले तो यह क्या है बटा यह chair है, क्या है यह chair, हम लोग क्या करते हैं इस chair पर बैठते हैं, बैठते हैं आपकी teacher school में बैठती है इस chair पर, या घर पर भी बैठती हैं, बैठती है ना इस chair पर यहाँ पर बैठती है ना आपकी मैं और आपके पास भी हो सकता है चोटी सी स्मॉल सी चेयर हो आपके घर पे जिस पे आप बैठते हो है ना? तो इसको क्या बोलते है जिस पर हम लोग बैठते है? चेयर क्या बोलते है बेटा? चेयर क्या है ये? चेयर आप देखो इस चेयर पे क्या पड़ा है? बैग, क्या होता है ये, बैग, clear, और ये क्या है बिटा, what is this, bangles, आपकी ममा पहनती है न, bangles, पहनती है न, bangles, okay, कहां पर पहनती है, आपनी arm पे, wrist पे, arm पे, है न, तो ये क्या है बिटा, bangles, okay, तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हुँ न, तो अब क्या है बिटा, ये क्या है, pen, क्या है ये, pen, pen है न, ये, आपकी pen क्या करती है इस pen से, आपकी notebook check करती है, करती है न, pen से check, तो इसको बोलते हैं हम लोग pen, क्या बोलते हैं बिटा, pen, इसके बाद हमारा next जो है, वो है pencil, ये क्या है बिटा, pencil, पैंसिल से आप अपने work क अभर करते हो न, इस तंपर आप Work करते हो, पैंशल से, पैंशल से, तो ये 3 चीज़ आपको शो हो रही है न, Pen Pencil and Nudge Book Clear तो अब मैं आपको क्या दिखाने वाली हूँ बेटा Water bottle क्या दिखना है आपको Water bottle इसमें water है ना आज मैं बूसरी बोटल ली क्योंकि इसमें transparent है water आपको दिख रहा है ना इसके अंदर water दिख रहा है ना तो ये क्या है बेटा हमारी water bottle ये क्या है हमारी books क्या है बेटा ये हमारी books आपकी books है ना इसको बोलते है बेटा books नौर्ट बुक पर तो हम written work करते हैं और book में से हम read करते हैं पढ़ते हैं ओके बेटा books पर different different होती है art की book होती है English के लिए Hindi की, rhymes की है ना तो इसको बोलते हैं बेटा, books उक के ऊसके बार हमारा जो next thing है वो है lunch box क्या है ये? lunch box क्या है बेटा? lunch box इसमें आव अपना arms करते हो school में लेकर आते हो na lunch box lunch box लेकर आते हो अतनो तो इसमें क्या होता है आपका खाना तो आप उसको बैठके खाते हो ना इसको बोलते है बिटा lunch box, क्या बोलते है lunch box, ये तो थी हमारी वो चीजे जो हम पहले भी revise कर चुके है अपने previous class में तो main जो मैंने आपको दो चीजे बतानी है वो क्या है बिटा जो आपके लिए new है, बड़ आपको learn करनी है, बिटा इसको बोलते है blackboard, क्या बोलते है blackboard, ये क्या है blackboard, आपकी class में दिखाई नेता ना आपको blackboard आपकी teacher उस पर काम करती है लिखती है, लिखती है ना तो ये क्या उसको बोलते है बिटा blackboard, अब ये तो है blackboard, लेकिन और जो मैं आपको चीज दिखाने वाली हूँ बेटा वो ये है कि ये है हमारे chalk sticks देखो chalk sticks बेटा ये color भी आते हैं और white color में भी आते हैं तो मैंने आपको दोनों तरीके से दिखाए हैं ठीके white वाला भी दिखा दिया और color भाले भी दिखाएं ओके इसको बोलते हैं chalk sticks जिससे आपकी मैं इस पर work करती है जैसे ये दिखो मैंने यहाँ पर लिखा एक ठीक है किससे काम कर रही हूँ मैं chalk sticks से किससे कर रही हूँ chalk sticks से पर किस पर लिख रही हूँ मैं किस पर लिख रही हूँ ये क्या है black board है ना black board तो किससे work कर रही हूँ मैं chalk sticks है और किस पर काम पर रही हूँ मैं black board पर तो इसको बोलते है black board और इसको बोलते है chalk sticks clear बच्चे तो अभी हम जलते ही से revision करते है सबसे पहरे तो आप ये देखो ये हमारी क्या है books, क्या बोलते है इनको books, clear फिर क्या है बेटा हमारी notebook, क्या है ये notebook इसको क्या बोलते है bag क्या बोलते है bag और ये क्या है बेटा chair, क्या है ये chair, black board bangles pen pencil chalk sticks water bottle and lunch box ओके तो ये क्या करना है आपने अच्छे से अपने घर पर revise करना है ओके बेटा ओके, bye bye, take care